सवा मिनट श्वास रोके और फिर श्वास बाहर छोड़ दे, उसका रोग शोक दूर हो जाता है। ऐसा सात बार करे, श्वास लेवे, सवा मिनट रोके, ना से रोग हरे सब पीरा,
नासे रोग हरे सब पीरा।
जपत निरंतर हनुमंत बीरा।
जपत निरंतर हनुमत बीरा।
ऐसा मन में आराम से जप करे, सवा मिनट के बाद श्वास छोड़ देवे। तो प्राण बल भी बढ़ेगा, मनोबल भी बढ़ेगा, आरोग्य बल भी बढ़ेगा, बुद्धि बल भी बढ़ेगा और रोग मिट जाएगा। किसी को गर्मी हो जाए तो जमना नाक बंद, साजा नाक बंद करके खब्बा नाक से, दाया बंद करके बाएँ नाक से श्वास ले और हरिओम शांति शांति जप करके दाएँ नाक से श्वास निकाल दे। एक सवा मिनट रोके। कितनी भी गर्मी हो, अभी गर्मी आएगी ना, कईयों की आँखें जलती है। गर्मी में जिनकी आँखें जलती है, हाथ ऊपर करो तो ये सार्थक बात है। तो गर्मी में आँखें नहीं जले तो क्या करना चाहिए? सुबह कटोरी में पानी लेके थोड़ा मुँह में कुल्ला भर दे और फिर वो कटोरी के पानी में आँख डुबावे, जरा आँख पटपटावे, वहाँ से आँखों की गर्मी निकल जाएगी। और दूसरा, तला हुआ खुराक कम खावे, दूध ज़्यादा लेवे तो भी गर्मी कम हो जाएगी। तीसरा, मिश्री चूसे तो भी गर्मी कम हो जाएगी। और नंगे सिर धूप में नहीं घूमे। ये पगड़ी वाले सब साथ साथ बैठे मेरे को खूब अच्छे लग रहे कि मेरा घुमा घुमाया। तो ये पगड़ी से दिमाग की रक्षा होती है और खोटी गर्मी नहीं चढ़ती है। जो नंगे सिर खेत में काम करते अथवा नंगे सिर धूप में घूमते, वे जल्दी बूढ़े होते, जल्दी कमज़ोर होते हैं, जल्दी गुस्सेबाज होते हैं और जल्दी उनको बहरापना आ जाता है। इसीलिए सिर ढकना चाहिए। ये पगड़ी पगड़ी वाले तो चौखा चढ़े, लाल पीली कपड़ी है, पगड़ी पगड़ी कितना अच्छा लगता है। तो आप तो पहरो, लेकिन आजकल का तो आपके जो बेटे हैं, जुआन हैं, उनको भी जरा पगड़ी का महत्व हम समझाएँ और वो पहनना सीखे। आँखें ठीक रहेगी। जो सूर्य की धूप लगती है ना सिर पे, आँखें कमज़ोर हो जाती है, कान कमज़ोर हो जाते, बुद्धि कमज़ोर हो जाती, जरा जरा बात में चिढ़ जावे, जरा जरा बात में गुस्सो कर लेवे। इसलिए नंगे सिर धूप में नहीं घूमना चाहिए। और रविवार के दिन लाल मिर्च ज़्यादा नहीं, लाल टमाटा नहीं, आदू ज़्यादा नहीं। इतवार के दिन लाल कपड़ा पहरेगा, गुस्सेबाज होगा। और जो गुस्सेबाज है उनको लाल कपड़ा ज़्यादा प्यारा लगे। लाल कपड़ा नहीं पहनना चाहिए गुस्से वालों को। और लाल बल्ब नहीं जलाना चाहिए, नहीं तो घर में झगड़े होंगे। तो एकदम सार्थक बात बोले। तो एक सवा मिनट श्वास अंदर रोके, फिर श्वास छोड़ देवे, फिर श्वास बाहर फेंक देवे।
श्वास बाहर छोड़ दिया। चालीस सेकंड। नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमंत वीरा। नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमंत वीरा। ऐसा थोड़ा जप करे तो एक बार सवा मिनट श्वास अंदर रोके और ये आराम से जप करे। दूसरी बार चालीस सेकंड श्वास बाहर रोके, ऐसा सात बार अंदर रोका, सात बार बाहर, कितनी बीमारियाँ ऐसे ही मिट जावेगी। जोड़ों का दर्द में आराम हो गया, कोलेस्ट्रोल था ठीक हो गया, कंधा में दर्द होता था। हम्म, तो मथे थी जीवन में ऐसा ज्ञान आना चाहिए, ऐसी बुद्धिमत्ता होनी चाहिए कि कोई भी परिस्थिति आवे अपने अधर्म में ना जाए, पाप में ना जाए, कोई लड़ावे भिड़ावे उसमें नहीं लगे। जय। है तो देखो संस्कारी आत्मा है, तो संस्कारी आत्मा है। <laughs> तो अपने जीवन में एक ऐसा दृढ़ निश्चय करो कि हमारे द्वारा किसी का बुरा ना हो, हमारे द्वारा किसी, और प्रसन्न रहना चाहिए। आजकल तो भारत को भिड़ाने के लिए लोग काई का काई कर देते, लेकिन भारतीय संस्कृति वो रशिया की संस्कृति नहीं कि टूट जाए। ये तो भारतीय संस्कृति है, घर घर में ज्ञान का भक्ति का दिया जलाने वाली संस्कृति है। अब साढ़े पांच बज गए हैं, मंत्र दीक्षा कल मिलेगी साढ़े सात से नौ बजे तक। और किन्नर अध्यक्ष यहाँ आई हैं, दो शब्द वहां माइक दे दो। ये तो मंत्र दीक्षा बैठ रहना थोड़ा। राष्ट्रीय किन्नर अध्यक्ष, इनका तो खुशी बांटना, भजन गाना गवाना, प्रसन्नता बांटना। हम्म बैठ रहना। हाँ, अपने बीच शबनम मौसी पधारे हैं, दो शब्द कहेंगे, थोड़े लेट हो गए, आप लोग सुबह के बैठे हैं, दो शब्द कहेंगे। मंत्र दीक्षा से क्या क्या फायदा होता है। प्रधानमंत्री चंद्रशेखर आए, देवे गौड़ा जी भी बहुत श्रद्धा भक्ति से आए, मेरे को मिले और ऐसा दंडवत प्रणाम किया कि देखते रह गए लोग के भाई देवेगौड़ा प्रधानमंत्री पद पाया हुआ व्यक्ति, बापू के लिए इतना सद्भाव। ऐसे सभी को संतों के लिए सद्भाव होता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते कि संत और समाज के बीच गड़बड़ी फैलाते हैं। लेकिन ये शबनम मौसमी, मौसी समझती है कि किन्नरों की रोजी रोटी हिंदुओं पे चलती और किन्नरों को और हिंदू संतों को और हिंदू भक्तों को भिड़ाने वालों के चक्कर में दूसरे ना आए, ऐसी इनके पास सूझबूझ भी है। और समाज में सुख शांति बनी रहे और भारत की अखंडता बनी रहे, भारत को भिड़ाने लड़ाने वाले तत्वों से हम बाज आए और किसी के बहकाने में ना आए, ऐसी इनके पास सूझबूझ है। दो शब्द शबनम मौसी कहेंगे। इनका इनका परिचय तो मैं क्या दूं, इनका परिचय ये तो ऐसे मर्दान की जिंदगी वाले हैं कि चुनाव लड़ते हैं और जीतते हैं। हमारे एक किन्नर हैं वहां मध्य प्रदेश में, हरिओम वालों को भी अपना बना लिया, राम नाम वालों को भी अपना बना लिया और अल्लाह वालों को भी अपना बना लिया। सागर वही है,
बोलिए।
वो तो सागर के हैं, कमला देवी।
आज्ञा
हम्म, हाँ शबनम जी,
आज्ञा आज्ञा। आदरणीय सभी सम्मानी उपस्थित और परम आदरणीय हमारे आशाराम बाबूजी, जो आज देश विदेश में अपना ज्ञान लोगों में दे रहे हैं और अच्छी प्रेरणा दे रहे हैं लोगों को और बुरे रास्तों से बचा रहे हैं और सबकी भावनाओं को जगा रहे हैं। और हमें चाहिए भी कि हम हिंदू हैं, अच्छे हमको भावनाएं मिल रही हैं, अच्छे संस्कार मिल रहे हैं, अच्छा ज्ञान मिल रहा है।
क्या बात है,
तो ज्ञान पैसे से नहीं मिलता, ज्ञान दौलत से नहीं मिलता, ज्ञान मिलता है ज्ञानी से, और गुरु बिना ज्ञान कहीं नहीं मिलता। सर्वप्रथम मैं यही कहना चाहूँगी कि आशाराम बाबूजी जो एक ज्ञान का सागर हैं, ज्ञान का भंडार हैं। लोग तो आजकल व्यवसाय करते हैं, लोग आजकल धंधा बनाए हुए हैं, लेकिन आप लोग इस बात को अच्छी तरह जानिए, सभी माँ बहन बुजुर्ग लोग, मैं ये आपको कहना चाहती हूँ, एक महान आत्मा जिन्होंने अपने मेहनत से, अपने प्रयास से और अपनी वाणी से ज्ञान देकर लोगों को भटकाते हुए बचाया है और सबके लिए भलाई का काम किया है। नेत्र शिविर लगता है, लोगों को मतलब इलाज मिलता है और घर बनाए जाते हैं, उन गरीबों को घर देते हैं। तो ऐसे मतलब लोग बहुत कम होते हैं कि जो जनता के सुविधा के लिए काम आते हैं और अपने धर्म को और आगे बढ़ाते। हमें बड़े बड़े दिग्गज राजनेताओं ने पैसे का लालच दिया, सब कुछ दिया कि जाओ ऐसा करो वैसा करो। तमाम लोगों ने हमें, हम नहीं किसी का नाम लेना चाहते, चंडालों का नाम लेना भी पाप है,
क्या बात है।
चांडालों का नाम लेना भी पाप है। और मैं अपना परिचय दे दूं, मेरा नाम शबनम, मेरा नाम शबनम मेरे किन्नर समाज ने रखा है। मेरा नाम शबनम नहीं है, मैं ब्राह्मण परिवार से हूँ और तिवारी हूँ, कानकुज ब्राह्मण हूँ मैं।
वाह वाह,
मेरा जो किन्नर समाज की जो गद्दी है वो हमारी किन्नर समाज की गद्दी मुसलमानों की है, इसीलिए उन्होंने मेरा नाम शबनम रखा। मेरी जात का परिवर्तन करने उन्होंने मुझे कहा, तो मैंने कहा मैं जात परिवर्तन नहीं करूंगी, मैं हिंदू हूँ, ब्राह्मण हूँ, मैं ब्राह्मण ही रहूँगी। तो इसीलिए मेरे जो घर का नाम है, माँ बाप ने बड़े दुलार से रखा।
क्या बात।
मेरे पिताजी है जो आईजी थे, तो आज मैं एक आईजी का बच्चा हूँ, लेकिन दुर्भाग्य है या ईश्वर की मर्जी है, ये तो ईश्वर ही जानता है कि मैं ऐसी क्यों बनी। विश्व में नाम हुआ मेरा, गिनीज बुक में नाम दर्ज हुआ मेरा, एक विश्व की प्रथम किन्नर विधायक हूँ मैं, जो आज मध्य प्रदेश के अंदर में जनप्रतिनिधि बनकर जनता की सेवा की और भ्रष्टाचार का बहुत नाश किया। लेकिन जनता इतनी भोली भाली है, जनता को ये राजनेता के जो दलाल लोग हैं ये लोग बहका देते हैं। एक देखिए पुण्य आत्मा जो पुण्य का काम कर रही है जनता के बीच में, क्या जनता से कुछ लूट के खा तो नहीं रही है, सबको अच्छे अच्छे ज्ञान बांट रही है, तो ज्ञान बांटना कोई गुनाह तो नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन इन राजनेताओं को बहुत बड़ा डर हो गया है, बहुत बड़ा खतरा हो गया है कि आसाराम बापू जी अपने ज्ञान बांट रहे हैं, तो ज्ञान बांट के अरे आसाराम बापू को कोई राजनीति थोड़ी करना है, कोई प्रधानमंत्री थोड़ी बनना है, कोई राष्ट्रपति थोड़ी बनना है। वो तो एक संत है, संत का काम है कि अपने प्रजा को, जनता को बुरे रास्ते से बचाना। तो बुरे रास्तों से बचा रहे हैं लोगों को, भटकने वालों को बचा रहे हैं कि जो कोई भटके नहीं, कोई भी कुछ भी षड्यंत्र करके बाबू को बदनाम करता है। जिस इंसान ने भारतवर्ष में, देश विदेश में इतना अपना वर्चस्व कायम किया होगा, इतना प्रचंड बहुमत कायम किया है अपनी सेवाओं से, अपने ज्ञान से, वो कोई गलत काम या गलत काम के नज़दीक कैसे जा सकता है? ये मैं सब आपसे कहना चाहती हूँ।
क्या बात
सब लोग, आप लोग से निवेदन करना चाहती हूँ कि आप लोग जो दुष्ट प्रचार करते हैं, दुष्ट लोग, चांडाल लोगों के बातों को कभी सुनना पसंद मत करिए और अपना स्टेटमेंट जारी करिए और पत्रकारों को भी पत्रकार वार्ता लेकर स्टेटमेंट जारी करिए कि हम अपने बापू के सिवा कुछ नहीं सुनना चाहते, उनके बारे में कोई शब्द नहीं सुनना चाहते। तो मैं आप लोगों का ज़्यादा समय ना लेते हुए थोड़े शब्दों में अपने वक्तव्य को विश्राम दूंगी। देखिए, मैं शरीर से किन्नर हूँ, मैं दिमाग से किन्नर नहीं हूँ।
क्या बात है।
तो इसीलिए मैं प्रार्थना करती हूँ कि मेरे जैसा आदमी किसी के घर में जन्म न ले। बस इतनी आप लोगों से भी एक प्रार्थना है
मेरे ब्राह्मण आत्मा का देखो,
कि बाबा को आप लोग सम्मान करिए। हम लोग भी बाबा से समर्पित है। हम लोग पैसा दे चाहे हीरा दे चाहे मोती दे, हम बाबा के लिए कोई गलत शब्द नहीं बोल सकते। बस यहीं से हम आपको नमस्कार करते हैं सबको।
जननी जने तो भक्त जन का दाता का शूर। ये भक्त देवी को जन्म देने वाली माँ को भी धन्यवाद है। देवी है, देवता है, जो भी शरीर दिया ईश्वर ने, लेकिन दिल दिमाग की सूझबूझ अपने ब्रह्म विजानाति थी ब्राह्मण, जो उस ब्रह्म परमात्मा को जानने के लिए धरती पर आता है, उसे ब्राह्मण कहा जाता है। वो ब्राह्मण परंपरा का संस्कार अभी भी दिखाई देता है। संत बीज पलटे नहीं, चाहे युग बीते अनंत, ऊंच नीच घर अवतरे रहे संत का संत। कभी कभी ऊंचा आत्मा नीचे वातावरण में आ जाता है, लेकिन अपने ऊंचाई की खबर तो देता है। ये पहले कैसेटों में भी मैंने कई दृष्टांत दिए पूर्वकालीन लोगों की ऊंच आत्माओं की खबरें दी। जैसे आज सुबह भी कहा था कि अष्टावक्र आठवें महीने के थे और माँ के गर्भ, सुजाता के गर्भ से बोल पड़े कि पिताश्री, आप वैदिक उच्चारण तो करते हो, लेकिन जिस आत्मा परमात्मा से उच्चारण होता है, उस प्रभु को जाने बिना केवल विद्वता किस काम की? पिता ने श्राप दे डाला। बार बार तू मेरे को टोकता है, आठवें महीने का गर्भ और बाप की गलतियाँ निकालता है, तेरे शरीर में आठ खोड़खा पड़ोगे। वो बालक कहता है, पिताश्री, आपका श्राप मेरे शरीर को लग सकता है, मुझ आत्मा का कुछ भी नहीं बिगड़ सकता है। ये भारतीय संस्कृति का गर्भस्थ बालक का ज्ञान कैसा दिव्य है। बैठे रहना भी प्रसाद बटेगी। इस आत्मा को देखकर मेरा हृदय भी द्रवित हो रहा है कि भगवान ने कैसे कैसे आत्मा को किस किस निमित्त कहाँ कहाँ भेज दिया, लेकिन उनके सद्भाव की, उनके सद संस्कारों की रक्षा भी तो भगवान कर रहा है। चंडाल चौकड़ी के लोग तो बहकाते हैं, भिड़ाते हैं, लेकिन बहकने और भिड़ने से बचकर सत्संग में दौड़े दौड़े चले आए। कहाँ तो शहडोल और कहाँ आपका ये जगह।